कभी भी आपके घर में कोही भी महमान आय खाने अगर आप बना को जब काफी पसंद आईगी मिखा बनाने लिए अई ने 600 गण c is ठंठल निकाल दिया धंठल निकाले के बादे यसाइक 500 к अहीं अच्छे तरह से जो लेगे जिससे दोगे में अच्छे आपक्ट पाइब सब्सक्राइब पालग को पकाने के लिए ऑन्मने पतिली में पानी में ज़रो बने का करना है जिनी जरूर डाले पानी को बॉयल करते समय जैसे आपके पानी में बॉयल होने लगेगा तो आप इसमें क्या गारेंगे तुरंट अपने पालक को डाल देंगे धियान रखे पालक को जब भी पकाएंगे दो से तीन मिनटी पकाएं जब तक आपकी डंठल अच्छे से पकना जाए इसमें धकन बिल्कुल भी नहीं लगाना बस थोड़ा हिलाते हिलाते आप इसे पका लेंगे इसे चलाते रहना है से कंटिन्यू तब इसे पका देंगे जैसे आपका बॉयल होने लगेगा पानी तो तुरंट गैस पंद कर देंगे इसे चलाते रहेंगे इस तरह से हम मं हमें थोड़ा सा चिल्द पानी ये le created a100 काफी जरूरी के हम आपको बताएंगे हमने चिल्द पानी क्यों लिया है इसमें हलका हलका अभाला आने लगा है अभाला किया है, हम गैस को बंद कर देंगे पालाग परीड़ बनाने की विधी आप एंड रिक दर जुरूर देखने है इसमें हमने आपके लिए step by step इसकी ट्रिक्स बताई है पालाग परीड़ बनाने की अच्छा उबाला घुए है हमने इसे तुरंट निकाल दिया है 2-2 3 अधिर मिल्लबाद इसे हम बिल्कुल के चिल्ड पाणी में डालदेंगे आपके पाद चिल्ड टो पाणिर जार में डाल देंगे इसका बिल क्यों हम फाइन पेश्ट बना देंगे हमने छेल्ट पायने में बसे डाला ही जो पकने का प्रोसेस होता है फिर स्टॉप गूझ कुछ बीना पके बिल्कुल тоirm版 बील्कुम बने इसलिए करना जरूरी है इसका हम पेष्ट बना दिनिंगे फाइन हमें दर्दरः बिल्कुल भीनहीं पीछना डीकिशना दिके हमने बिल्कुन फान पिस्ट बनादिया एगा देखिये हैं बिल्कुल जैसे चट्टमी होती है इस तरह के बनादीय मैं है म 논झे पलक पनीर बनाने के लिए हमें पनीर ले लिया हैं था 300 gram paneer अपन्हें काठा एक खाते हैं अपसे किसी भी इप में अपनीर पर आप कम जादा कर सकते हैं यह सकते हैं अपनीर के जितनी क्वाटिटी में आपको ज्यादा कर सकते हैं हमने गैस पर कड़ाई रग दिया और इसके साथ इसमें हम दो चमज घी के डाल देंगे घी से इसका टेस्ट काफी अच्छा बरकर आता है और इसमें एक चमज हम तेल का भी डाल देंगे दोनों को अच्छी से मिला देंगे जिससे क्या होगा आपका घी जो जल्दी से उड़ म Lazaur आपकर हलहां इसमें अपालग बनाती है तो आपका पनीर होता है तो उसमें एक पनीर नहीं लिप चाहिक जतेज presum प्रमप मंशेड़ ल्ए तो अगर इसमें पहलें होता है आपका बनीर टूटीनल लुँगा इसमें बाद में च्हेड़ने और इसमें पाद में च्हेड यानि कि हमारी उपर से सिग गई है इसके भीतर तक अच्छे से घी चले जाती ही तर अच्छा टेस्ट आता है इसका हमारा पनीर गोल्डन ब्राउन कलर का हो गया है अब क्या करेंगे इसी तुरंद निकाल देंगे हमने गैस को बंद कर दिया है इसे हमें एक प्लेट में निक इसी कडाई में अपनी पालक पनीर बना देंगे इसी में हमने एक चमच घी कर डाल दिया है और इसमें हम अपने तीन से चार अप तेज पत्ते डाल देंगे और चार हम लोंग डाल देंगे इसमें इसे अच्छी तरह से भून लेंगे पहले हम यह अच्छी तरह से भून ग आपका मन करें इसे अच्छी आप ने नहीं लेना है जब तक हमारी golden brown color की ना हो जाए बिलकुल अच्छी से भूनना है में इसे अच्छी तरह से भूलनेंगे और भूहते हैं अपना प्यास टाल देंगे में प्यास भी एट नहीं करना है बूहने में वहते हैं को यह तो ट्रा आस्पेरेंट होता है ना हलका सा पक जाए बिल्कुल इसका कच्छा पंदूर हो जाए इतना ही हमें इसे बुनना है गैस का फ्लेम आप मीडियम या फिल लो ही रखेंगे हाई फ्लेमे बिल्कुल भी नहीं करेंगे इसी कंट्यून्य ऐसी चलाते रहेंगे अब हम क्या करेंगे हमने मीडियम साइज का टमाटर काटा है इसे भी हम इसमें डाल देंगे हमने सबी को कटिंग करके डाला है. इसे बिल्कुल भी ज़्ञ नहीं टालेंगे, प्याज पी टमाटर हमें ज्लादा ग्रेवी नहीं करनी है. अश्य सबी defat. इसमे नमक डाल देंगे. और अधी चमच इसमे हम मिड़ी डाल देंगे और अधी हम रये चमच इसमें धन्यापावडर दंखेंगे उससे तरह से मिलाज़ेंगे अच्छी तरह से भूना ही को हम पवि थोरी देर तरह भब ढ़कन अटाके इस चेक लेंगे। यह अच्छा बूं गया है हमारा यह थोड़ा आशा टमाटर बख गया है अब हम क्या करें, थोड़ा इसे पानी डाल देंगे इस तरह से अच्छी तरह से पका और अच्छी तरह से बुन जाएगा है फिर घकल लगा देंगे इसका को झास के थोड़ी दे बत फिर चेक करेंगे हम हमारी ग्रेवी बनकर तयार हुए है हम देख लेते हैं देखिए हमारी ग्रेवी अच्छी तरह से पक गई है अच्छी तरह से भुन गई है देखिए इसका तेल है जो किनारे पे आ गया है कडाई के सेपरेट हो गया हमारे तेल और एक चमच इसमें हमने कसूरी मेथी डाली है और आधी चमच इसमें हमने जीरा पाउडर डाला है यह आप्शनल में अगर आपको पसंद दे तो डाल यह हो गया है अब हम क्या गरेंगे जो हमने इसका प्योरे बनाया है पालक का इसमें डाल देंगे सबी को डालना है और जिसमें बच्छा है में बिल्कुल भी वेश्टने करेंगे इसे पानी से घुमाते वे फिर से इसे डाल देंगे इसे अच्छी तरह से मिला देना है हमे इसमें ज्यादा मसालों की बिल्कुल भी जरूत नहीं पड़ती, मसालों से मिन्स इसका प्यास टमाटर, इनकी इसमें ज्यादा बिल्कुल भी जरूत नहीं पड़ती, इसमें थोड़ा गरम मसाले अच्छे लगते हैं, इसमें काली मीर्च, लॉंग, इलाइची, काफी अच् कितना भी से पकाएंगे, इसा कण बिलकुल भी चेंज नहीं होगा आपए से कितना घीड थोड़ा सा पाने डाल ध vessel here पे काफी छाअथा हम पया थोड़ा पाने डाल्या पतला कर दिया है अब हम क्या करेंगे ऑव फे थोड़ा से using पाने देंगे इसमें हलका हलका उबालाने लगा है और इसमें क्या करेंगे आपनी जो हमें पनीर रखा है इसे पनीर को भी इसमें हम डाल देंगे हमने स्टार्टिंग में ही डाल देना है हमें ज्यादा इंतजार नहीं करना किया करेंगे ठोड़ा ठेड़कने जल्दी लग जाता हुआ जैसे धीससे इस में उपालन लग जाता है वाहिए इधर हम उदर इसके चीटेए पढ़ने लग जाते है । आगे हम आपको बताएंगे कि कि दीचिते लगा है ये हम इसमें धकन लगा देंगे धिया अगे होगा। फिसका कलर थोड़ा डार्क हो जाएगा। इस तरह बनाईगे इससे। बिल्कुल रेस्टोरर डक्रेस्टाल में बनेगी अदि छमच मौसला डाल दे करने स आदी कव मकाशनी में मलाई मुझाई पिरज़ मोगर इसमे डोहीं ॉण उस तरह से पालक पनीर बनेगा देखने में आपको लगी रहा होगा कितना क्रीमी सा मारा पालक पनीर बना है बस द्यान रखे इसका धकन पूरा नहीं लगाना है में आदा ही धकन लगाना है अच्छी तरह से हमारा पालक पनीर बन कर तयार हो गया है देखे काफी अच्छी तरह से पग गया है इसे पकान अच्छी तरह से इसका जो कच्छा पने हमें दूर करना है क्योंकि हमने वाइली से ज्यादा नहीं करा है हलका सा ही वाइल करा है आप चाहे तो इसमें धन्या भी डाल सकते थे जिस समय आपने पालक पीसा था ना मिक्सर में उससे समय आप धन्या की कुछ लीवस इसमें डाल के बीच सकते थे उससे भी इसका टेस्ट और फ्लेवर काफी अच्छा बार कर आता है और जो हमने थोड़ा सा पनीर बचाया था हमने आपको स्टार्टिक में बताया था यहां पर हम इसी का काम करेंगे जैसे रेस्ट्रेंट में होता है ना उस तरह से उपर से गानिस करने के लिए इसमें थोड़ा समने पनी डाल दिया है कर इस तरह से देखने में काफी सुन्दर लगता है लग रहा है मजेदार बस एं अच्छ वह नहीं है मगर आकपास बटर है तो ड्या टालिया बटर से टेस्ट का ईच्छ अच्छ भरकर राएगा आप खुद अज माखे देख लेना और आदी चमच इसमें ने जीरा डाल दिया है और पुशले लसन की कर लिया डाल दिया है लसन से इसका टेश्ट काफी अच्छा आता है लैसॉन को अच्छी तरह से हम कोर्ण ब्राउन कर देंगे और गैस को हमने बंद कर देना है तड़का हमें बिल्कुल भी नहीं चलाना है और आदी चमच इसमें हमने कस्मीली लाल मिर्च डाल देनी है आप चाहे तो इसमें साबोत लाल मिर्च भी डाल सकते हैं उससे भी इसका टेस्ट काप अच्छा आता है और 1 पिंच आप इसमें हिंग भी डाल सकते हैं अगर आपंग नहीं पसंन, पसमें नहीं डाली पस्कार डालए बस हमारा तड़का तयार है ऐसे मैं तुन ताल देंगे गरम करम पालक पनीर में और आदी चमच उसमें बटर यॐग जम देना हाईगे कोई कह नहीं सकता हमने इसे घर में ही बनाया है हम तो इसे रोटी के साथ खाने वाले हैं अगर आपको चावल के साथ खाना है तो इतना थिक मत बनाएए थोड़ा से पतला कर सकते हैं पानी डाल कर देखिए तो आपका बार है हमारे घर खाने पालक पनीर आप इसे जरूर ट्राइ करने अपने घर मर यकीन मानिया आपको इस रेसिपी हमारी काफी पसंद आएगी बस स्टेब बाई स्टेब आपने इने फोलो करना है जो आपने इसकी ट्रिक्स पताईए आपको खास पालक पनीर बनान आपके महमानों को आपको यह पालक पनीर के रईसिपी काफी हिख संद आएगी और हमें कमेंट कर पर जौर बताना आपको हमारी पालक पनीर बनाना किे ट्रिक किस तरह लगी है अगर आप हमारी चनल में नहीं आये तो हमारी चनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बैल का आइकन जरूर प्रेस कर देना जब भी हम नई वीडियो डालेंगे तो तुरण आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच आएगा और हमारे चैनल को Like, Share जरूर करें आकर हम आपको ऐसी नई Recipe के साथ और नई ट्रिक्स के साथ फिर मिलेंगे तब तक के लिए पालक पनीर बनाने की कभी भी आपकी घर में कोही भी महमान आई खाने के लिए पालक पनीर जरूर बनाईए अगर आप इस तरह बनाएंगे ना आपके महोणों को आपको इह पालक पनीर की रासिपी काफी पसंद आएगी और हमें कमेंट करके जरूब करके जरू बताना आपको हमारी बनानी के ट्रिक किस तरह लगी है तो और आप हमारी चनल में नई होेले तो हमारी चल् fak झाल झाल